Hello friends, welcome to GK study. तो आप सभी को ये तो पता ही होगा, एक दो दिन पहले आपने सुन लिया होगा कि Himachal Pradesh Rajya Chayan Aayog के गठित होने की अधिसूचना जो है वो जारी हो चुकी है, ठीक है। यानी कि अब जो है वो HPRCA, ठीक है, Himachal Pradesh Rajya Chayan Aayog जो है वो H P P H P S S C की जगह जो है वो वर्क करेगा। पहले आप एच पी एस एस सी की वेबसाइट यूज़ करते थे फॉर्म्स को फिलअप करने के लिए, जो क्लास थ्री की पोस्टें होती थी। अब आप जो है वो HPRCA की वेबसाइट को जो है वो यूज़ करेंगे, ठीक है। तो वैसे तो सबको पता ही होगा, बट कुछ स्टूडेंट पूछ रहे थे कि क्या क्या जो है वो इसके अंडर कौन कौन सी भर्तियां होगी, वो सारी एक बार बता दीजिए, ठीक है। और स्पेशली जो सिलेबस वगैरह होता है उसके रिगार्डिंग क्या अपडेट है। तो देखिए, सबसे पहले तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा गया है, the government of Himachal Pradesh is pleased to establish the Himachal Pradesh Rajya Chayan Aayog, ठीक है। यानी कि HPRCA आपका जो है वो न्यू भर्ती एजेंसी होगी, जिसका हेडक्वार्टर आपका जो है वो हमीरपुर में ही रहने वाला है, ठीक है। अब इसका ऑब्जेक्टिव क्या होंगे, सबसे पहले सबसे पहले तो यह है कि भाई ट्रांसपेरेंसी रहनी चाहिए, ठीक है, एक आपका स्ट्रीमलाइन प्रोसीजर रहना चाहिए। सबसे बेस्ट ये होगा कि अगर आप पूरे साल का कंप्लीट वन ईयर का जो है वो कैलेंडर आउट कर दे कि ये ये वैकेंसी होगी, इस इस मंथ में होगी, तो स्टूडेंट्स के लिए सबसे बेस्ट रहेगा कि स्टूडेंट्स को ये रहेगा कि हाँ मुझे इतना टाइम मिल रहा है इस चीज़ में और इतना टाइम मुझे मिल रहा है अगले एग्जाम में, ठीक है जी। तो ये रिक्रूटमेंट प्रोसेस को जो है वो ट्रांसपेरेंसी से करने के लिए नए आयोग का जो है वो गठन किया गया है। कितना होता है कितना नहीं होता है वो आपको आने वाले समय में जो है वो पता लगेगा, ठीक है। बाकी जो भी रिक्रूटमेंट एक्टिविटीज़ हैं, ठीक है, और जो डिजर्विंग कैंडिडेट हैं उनको मेरिट बेस पर सिलेक्ट करने के लिए जो है वो इसको गठन किया गया है। यानी कि ये सबसे पहले ऑब्जेक्टिव रहने वाले हैं किसके, HPRCA के, ठीक है जी। अच्छा, फंक्शन क्या रहेंगे कि जो भी आपकी ग्रुप सी की यानी कि क्लास थ्री की पोस्टें हैं, सर्विसेज हैं, उनका जो है वो रिक्रूटमेंट करना, सिर्फ एक्सेप्ट, ठीक है, एक्सेप्ट किसके कि ये वाली जो है वो इसके अंडर नहीं आएंगी। एक तो हाई कोर्ट ऑफ हिमाचल प्रदेश, आपने अभी फॉर्म भरे ही होंगे हाई कोर्ट के, तो ये अपनी सेपरेट वैकेंसीज निकालता है। हिमाचल प्रदेश विधानसभा हो गया, ठीक है जी, और Himachal Pradesh public service commission हो गया। इनके जितने भी फॉर्म्स होते हैं, जितने भी इनके रिक्रूटमेंट प्रोसेस होता है वो सारा अलग से होगा, ठीक है। और बाकी मैक्सिमम जो है वो आपके किसके अंडर होंगे, वो HPRCA के अंडर होंगे, ठीक है जी। फिर क्या है कि जो आपकी ग्रुप सी की पोस्टें हैं, ठीक है, जो आपकी क्या है कि कोई सर्वेंट है, गवर्नमेंट सर्वेंट जो कि हार्नेस में डाई हुआ है, तो ये तो सारी चीज़ें आपको पहले से भी पता है। उसके बाद क्या है कि जो आपके पचास परसेंट जो है वो क्लास थ्री की पोस्ट है जो आपकी बैच वाइज भरी जाती है, ठीक है, वो होगी। सर्वेयर की पोस्ट होती है पीडब्ल्यूडी में, वो इसके थ्रू जो है वो नहीं भरी जाएगी। और जूनियर बेसिक जेबीटी की जो पोस्ट हैं वो भी इसके अंडर जो है वो नहीं भरी जाएगी, ठीक है, यहाँ पर जो है वो मेंशन किया गया है, ठीक है। तो मेरिट या फिर बैच वाइज भर्ती जैसे भी होगा वो आपको आगे चलकर पता लग जाएगा। बाकी आपके बोर्ड्स होगी, कॉर्पोरेशंस होगी, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ होगी, लोकल बॉडीज़ होगी, ये सारी की वैकेंसीज जितनी भी निकलती हैं, ठीक है, तो वो सारी जो है वो टाइम टू टाइम आपकी आयोग के द्वारा भरी जाएगी। बाकी गवर्नमेंट जो है वो किसी भी चीज़ को बाद में आयोग को बोल सकती है कि आपको इसकी रिक्रूटमेंट करवानी है और इसकी रिक्रूटमेंट करवानी है। तो पटवारी के भाई पूरे पूरे चांसेस हैं, क्योंकि मैंने आपको एक बार पहले भी बताया था कि पटवारी की जो आपकी वैकेंसीज थी पहले वो HPSSC को दे दी गई थी हमीरपुर को, पर उसके बाद जो है वो आपको पता है भंग हो गया। फिर उसके बाद पटवारी की वैकेंसीज एज सच आउट भी नहीं हुई है, तो पूरे पूरे चांसेस है कि HPRCA जो है वो आपकी पटवारी की वैकेंसीज कराएगा। बात रहे अगर पुलिस की कांस्टेबल की, तो पुलिस की अभी तक जो है वो डिपार्टमेंट वाइज ही होती है और एज सच कहीं पर मेंशन नहीं किया हुआ है कि पुलिस की वैकेंसीज जो है वो HPRCA को दी जाएगी, ठीक है। तो इसके थोड़े चांसेस कम है, बट पटवारी के पूरे पूरे चांसेस हैं कि आपकी HPRCA ही जो है वो कंडक्ट करवाएगी, ठीक है जी। और हेडक्वार्टर कहाँ पर रहेगा? हमीरपुर में रहेगा। अच्छा, एक चीज़ और देखिए, कंपोजिशन ऑर्गेनाइजेशन की, ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर, स्टाफिंग पैटर्न क्या रहेगा, बजट कितना रहेगा, फाइनेंशियल पावर्स कितनी रहेगी और मोस्ट इंपॉर्टेंट रिक्रूटमेंट प्रोसेस क्या रहेगा, वो आयोग जो है वो आपका सेपरेटली जो है वो नोटिफाई करेगा। तो अपनी तरीके से अपनी तरफ से एजम्पशन लगाना छोड़ दीजिए कि इतने क्वेश्चन होंगे, इतने मार्क्स होंगे, ये पैटर्न रहेगा, वो सारी चीज़ें छोड़ दीजिए एक तरीके से, ठीक है। सिंपल सी बात है, रिक्रूटमेंट प्रोसेस भी आपका जब आयोग बन गया है, रिक्रूटमेंट प्रोसेस भी आपका आउट हो जाएगा जल्द ही, तो आपको उसके थ्रू जो है वो पता लग जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। बाकी कुछ ऐसा इसमें दिया नहीं गया है, ठीक है। बच्चों ने बोला था तो मैंने ये आपको थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन दे दी है कि ये ये चीज़ें जो है वो होने वाली है और थोड़ी उम्मीद जो है वो बच्चों में जगी है कि भाई जब आयोग गठित हो गया है तो हो सकता है कि बहुत जल्दी जो है वो रिक्रूटमेंट का प्रोसेस भी आउट हो जाए, ठीक है। वैसे ये होगा तो आपका हो सक दीपक सानंद कमेटी के बाद ही जो फाइनल रिपोर्ट सबमिट हो जाएगी, उसके बाद आपका रिक्रूटमेंट प्रोसेस भी जो है वो आउट हो जाएगा, ठीक है। तो ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन, I hope आपको समझ आई होगी। बाकी कोई भी डाउट रहेगा वो और भी जो नोटिफिकेशन आएगी उनके थ्रू जो है वो आपका क्लियर हो जाएगा, ज़्यादा आपको स्ट्रेस लेने की जो है वो ज़रूरत नहीं है। Thanks for watching, बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।